जय हिंद, नमस्ते, जय माता दी और जय भारत। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे मूड में, अच्छी एनर्जी में, अच्छा महसूस कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे सिक्स्थ ऑफ फरवरी की एनर्जीज जो हैं वो कैसी रहने वाली हैं हम सब के लिए। आज फिफ्थ है और उम्मीद करती हूँ कि आपने फिफ्थ की वीडियो ऑलरेडी देखी होगी, नहीं देखी होगी तो ज़रूर देख लीजिए। ये वीडियोज़ आपकी हर रोज़ हेल्प करेंगी छोटी छोटी चीज़ों को लेकर। So let's see sixth of February की एनर्जी कैसी रहने वाली है और क्या होने वाला है। सिक्स फरवरी दो हज़ार तेईस, छः फरवरी दो हज़ार तेईस, guides angels, Radhe Krishna. Six February दो हज़ार तेईस, राधे कृष्णा। सिक्स फरवरी दो हज़ार तेईस, राधे कृष्णा। मैं थोड़ा ऐसे निकाल लेती हूँ कार्ड्स। सिक्स फरवरी दो हज़ार तेईस, Radhe Krishna. Okay, so let's see क्या आया है। फर्स्ट कार्ड जो है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है। ओ God, okay, so the card starts with the super strong energy of Queen of Wands. और क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी जो है इंट्यूशन की एनर्जी होती है, इनर पावर की एनर्जी होती है, इनर एबिलिटीज़ की एनर्जी होती है। रेगिस्तान में भी एक सनफ्लावर खिलाने की जो ताकत है उसकी एनर्जी होती है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स बहुत ज़्यादा सामने नहीं होती, बहुत ज़्यादा she is not in the front, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी करती है जो वो जो और कोई नहीं कर सकता है। और मैं I am just focusing on the necklace of Queen of Wands, but मैं ज़्यादा क्लैरिटी से देख नहीं पा रही, but it is looking like a shell energy, जैसे स्नेल होती है उस तरह की एनर्जी मुझे um, यहाँ पर, या कछुआ, उस तरह की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। So your hidden abilities, your hidden intuition, वो आपको गाइड करेगी और आपको ज़रूरी है उस गाइडेंस को लेना। दूसरा क्वीन ऑफ वॉन्ड्स के साथ एक और चीज़ जो बहुत स्ट्रॉन्ग uh, होती है is that uh, उस नेगेटिविटी बहुत स्ट्रांग हो जाती है कई बार क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की। When she gets negative she gets very negative. तो when it is bright it is very bright, when it is dark it is very dark. तो वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि नेगेटिविटी जो है उसको आप बैलेंस रखें, अपनी नेगेटिव एनर्जीज को, नेगेटिव थिंकिंग को आप बैलेंस रखें। और उसके साथ में कहीं मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी दिखाई दे रही है। This could be a person also जिसका आपके लाइफ में बहुत स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है, या ये आपकी एनर्जी भी हो सकती है। और साथ में there is devil. So okay, so what <laughs> what do I say? I know बहुत सारे आप में से लोग समझ भी गए होंगे that uh, this might be a bigger indication, Queen of Wands, that uh, the Queen of Wands, उससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन आने का या उससे रिलेटेड कोई कम्युनिकेशन आने का, या she is announcing some kind of feast kind of energy मुझे वो दिखाई दे रही है। दूसरा uh, यहाँ पर नेगेटिविटी uh, को थोड़ा बैलेंस करने की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। It is going to be very very important कि आप um, कल सिक्स को अपने आप को बैलेंस रखें, अपने इमोशंस को बैलेंस रखें, अपनी थॉट्स को बैलेंस रखें, किसी भी नेगेटिविटी में ना आए, किसी भी लालच में ना आए। स्पेशली लालच जो है वो आपको बहुत लॉन्ग टर्म चेन्स में बांधने बांधने की एबिलिटी रखता है, तो लालच में ना आए।
नेगेटिविटी में ना आए, अपने आप को बैलेंस रखें, अपने आप को स्ट्रांग रखें, एडिक्शन से दूर रहें और चीज़ों को पजेस करने की, चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश जो है ना करें, क्योंकि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स के साथ एक चीज़ ये भी होती है कि बहुत कंट्रोलिंग होती है ना। यहाँ पर अगर आप देखें तो सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी है, बहुत सारे कछुए जो हैं वो पानी में चले गए हैं and this one is going back water पानी में, और कप में से बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। This is illusions. और जिस तरह की एनर्जी आ रही है, मुझे मंडे की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग लग रही है, क्योंकि ऐसा लग रहा है बहुत सारी चीज़ें प्रोबेबली Illusion से बाहर आएंगी, बहुत सारी सिचुएशंस जो हैं वो एक अलग एंगल की तरफ जाएंगी। और मंडे की एनर्जी जो है थोड़ी कंफ्यूजिंग एनर्जी भी होने वाली है, थोड़ी Illusions और थोड़ी strong action but towards the negative side वो एनर्जी भी होने वाली है। और जब ऐसी एनर्जी होती है तो ये आपको हेल्प करती है एक्चुअली अपनी एबिलिटीज़ को समझने में और उन Illusion से बाहर निकलने में। And that is where I would say अपने ड्रीम्स पे फोकस कीजिए और Illusions पे फोकस नहीं करना है। और लास्ट जो है वो कार्ड हाई प्रिस्टेस का है, beautiful card, and high priestess is secrets coming out, like the book is finally open. पर्दा जो है वो गिर चुका है, चांद जो है वो दिख रहा है और एक बेबी आपको यहाँ पर दिखाई देगा ग्रास पर, which is just in the mind, but उस बेबी को किसी तरह से um, um, एक स्पेशल एबिलिटी जो है वो दी जा रही है, एक स्पेशल पावर जो है वो दी जा रही है, एक स्पेशल तरीके से उसको um, आगे दुनिया में लाया जा रहा है। उस तरह की एनर्जी यहाँ पर दिखाई देती है। It looks like इस पिलर पे उसको बेबी को रखा गया है और uh, कुछ अलग uh, कुछ अलग एनर्जी जो है उस बेबी में डालने की कोशिश की जा रही है। I do see very very strong eagle energy here also. तो यहाँ पर ईगल नहीं है पर फिर भी मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग ईगल लाइक एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। And I do feel that something is going to move towards a new energy और अ न्यू बिगिनिंग। और कहीं एनर्जी वाइज मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ये दिन जो है वो बहुत पावरफुल होने वाला है, मतलब मंडे का दिन बहुत पावरफुल होने वाला है। It will have in itself बहुत सारी Illusions, बहुत सारी कन्फ्यूजन्स, थोड़ा सा नेगेटिविटी जो है वो हावी हो सकती है, बट बहुत सारे सीक्रेट्स मुझे लगता है बाहर आने की एनर्जी है, क्योंकि यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स में से भी बहुत कुछ बाहर आ रहा है। हाई प्रिस्टेस भी एक तरह से नई शुरुआत कर रही है, नई बिगिनिंग की एनर्जी है। और बहुत सारी, अगर उसकी बुक आप देखेंगे तो बहुत सारी, बहुत सारी शेप्स और एक तरह से कुछ साइंस जो हैं उस पर बने हुए हैं जिसको लेकर कुछ काम हो रहा है। तो मुझे अगेन आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर बोलूँ तो अपनी नेगेटिविटी को बस आपने इंटैक्ट रखना है और Illusions में नहीं जाना है, अपनी इंट्यूशन को सुनना है, इमोशंस को बैलेंस रखना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहने वाला है। कोई पर्सन हो सकता है कि किसी तरह नेगेटिवली आपको इम्पैक्ट करने की कोशिश करे, पर आपको अपने आप को फुल्ली बैलेंस रखना है। That is going to be very important. Secrets बाहर आना और वाटर इनटेक का आपने ध्यान रखना है, हार्मोनल हेल्थ का आपने ध्यान रखना है। And overall energy ultimately I do see something coming to power और समथिंग कमिंग टू फ्रूशन। बहुत सारे कछुए अपनी शेल से बाहर आ गए हैं, एक फिश और टॉट जो है वो साथ में चल रहे हैं। New friendship, new connections, new celebration, new beginnings, but वो जो फायर है वो दिखाई देगी, जो आग है वो दिखाई देगी। Something is going to be very very visible for for sure. Six of February को कोई जो एक्शन है, कोई जो चीज़ है वो बहुत विजिबल होगा। और मुझे डेविल का फीस्ट, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा डेविल का फीस्ट वाली एनर्जी दिखाई दे रही है या सुनाई दे रही है। It might be devil try to show something, या फिर जो भी डेविल एनर्जी में है the negative queen of wands, वो किसी तरह के कोई um, ऐसी चीज़ अनाउंस करे which which might sound like a feast और अ पार्टी और और a celebration of some kind, but कुछ तो है, but it is it is going to turn around because वहाँ से बहुत सारे सीक्रेट्स जो हैं वो रिवील uh, होंगे। सो let's see क्या होता है। बहुत पावरफुल एनर्जी दिखाई दे रही है। Let's see message क्या है। ट्वेंटी ट्वेंटी मैसेज क्या है सिक्स ऑफ फरवरी का। So let's see, Radhe Krishna, six February message. Okay, six February message क्या है? मैसेज दो कार्ड्स आए हैं, सो let's see क्या कार्ड्स आए हैं। कार्ड है first chakra, archangel Michael. Archangel Michael आपको सिक्योरिटी देते हैं, सेफ्टी देते हैं, प्रोटेक्शन देते हैं। और फर्स्ट चक्रा जो आपका रूट चक्रा होता है वो आपकी ग्राउंडिंग एनर्जी होती है, वो आपकी बेस एनर्जी होती है कि आप किसी भी चीज़ को लेकर कैसे सोचते हो, आप कितना अपने आप में कंफर्टेबल हो, कितना नहीं। और सेकंड चक्रा है आर्कएंजल एरियल, डेफिनेटली कुछ बहुत स्ट्रांग होने वाला है गाइस, because ये आपकी नींव हिलाने वाली एनर्जी है। और आपकी नींव जितनी स्ट्रांग होगी, आप जितने सेंटर्ड होंगे, आप जितना ग्राउंडेड होंगे, उतना ज़्यादा आपके लिए बेहतर होगा। क्योंकि जो सेकंड चक्रा है, सेक्रल चक्रा, वो आपके सारे इमोशंस वहाँ बैठते हैं, आपकी कहीं ना कहीं आपकी इल्यूजन्स, आपके आपके कन्फ्यूजन्स, आपकी अट्रैक्शंस, आपका आपका पैशन, सब कुछ जो है वो सेकंड चक्रा में बैठता है। And this is all the energy of first and second chakra. That means that आपको अपने आप को बहुत बैलेंस रखना है, बहुत ग्राउंडेड रखना है। um, कल का दिन आपने ग्राउंडिंग बिल्कुल नहीं मिस करनी है, ग्राउंडिंग ज़रूर करनी है। सुबह उठते ही बेस दो चक्रास की मेडिटेशन ज़रूर करनी है, रेड और ऑरेंज कलर अपने आसपास रखना है। दिन जो है वो बहुत बहुत पावरफुल है। And I do see energies very strongly shaking something, मतलब किसी चीज़ की जड़ जो है ना वो uh, हिलने वाली है और uh, बहुत पावरफुल एनर्जी है, बहुत पावरफुल। सो let's see क्या होता है। और अगर हो सके तो वीडियो को लाइक करें, सब तक पहुंचाएं uh, और लोगों तक पहुंचाएं, ताकि धीरे धीरे हम सबको इस इस awekening की प्रोसेस में शामिल कर पाएँ। एंड uh, मैं आप, आपसे मिलूंगी लाइव में। Thank you so much, take care, bye.